आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि इसके बाद आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा दिखेगा ना कि आप पागल हो जाओगे। हम सभी के लाइफ में एक प्रॉब्लम होती है कि हम जिससे प्यार करते हैं, वो इंसान या तो हमसे प्यार उतना नहीं करता, या तो करता नहीं है, या तो हमें ये डर लगा रहता है कि वो इंसान कहीं हमें छोड़ के ना चला जाए। तो क्या ऐसी कोई पॉसिबिलिटीज़ हैं, ऐसा कोई तरीका है जिससे हम उसको डरा सकें या उसके मन में एक डर पैदा कर सकें कि कहीं हम उससे खो ना जाएँ? तो इससे क्या होगा, इससे वो हमें ज़्यादा भाव देगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा, ज़्यादा अटेंशन देगा, हमें कॉल करेगा, मैसेज करेगा और उल्टा हमारी सुनेगा। जब हम गुस्सा होंगे तो वो मनाएगा और जब वो गुस्सा होगा तो हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो ये सारी चीज़ें इस पर हम डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि बहुत लोगों की मांग होती है कि हम दूसरे के मन में, अपने पार्टनर के मन में डर खोने का कैसे पैदा करें। देखो, इसका ना जवाब दो तरीके से दिया जा सकता है। एक तो टेम्परेरी जवाब है और एक परमानेंट सॉल्यूशन है। परमानेंट सॉल्यूशन से शुरू करेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन समझ गए तो आंसर अपने आप मिल जाएगा हमें। क्वेश्चन हमारा क्या है कि उसके मन में खोने का डर, यानी कि खुद के खोने का डर उसके मन में कैसे पैदा करें। हम ऐसा क्यों बोल रहे, कभी समझने की कोशिश की है? हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमारी इनसिक्योरिटीज़ हैं, हमारे अंदर खुद को लेकर असुरक्षा है। हमें ये रहता है कि वो इंसान छोड़ के ना चला जाए, वो इंसान कहीं हमसे दूर ना चला जाए, क्योंकि वो इंसान हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, मेरे लिए वो इंसान इंपॉर्टेंट है। जब हम किसी को कहते हैं कि मैं उससे प्यार करता हूं तो मैं उससे प्यार करता हूं या मैं उससे प्यार करता हूं, दोनों में समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। हम किसी से प्यार करते हैं नहीं करते, उसका उस इंसान से कुछ खास लेना देना होता नहीं है। ईगो की बात होती है, हमारे अहम की बात होती है। जब हम कहते हैं कि मैं उससे प्यार करता हूं, हम कह रहे होते हैं कि मुझे उससे प्यार है। जब हमारा ब्रेकअप हो रहा होता है तो हमें इस चीज़ की दिक्कत नहीं होती कि वो इंसान दूर चला जाएगा, हमें इस चीज़ की दिक्कत होती है कि अगर वो इंसान दूर चला गया तो जो तकलीफ होगी वो मुझे होगी। मुझसे कोई इंपॉर्टेंट इंसान छूट के चला जाएगा, दूर चला जाएगा, जो कि शायद मुझे खुशी दे सकता था। और जो इंसान जितना ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, उसके खोने का डर भी आपके लिए उतना ज़्यादा ही होगा। समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? ऐसे ही कोई भी इंसान आता है, तुमसे बात करता है और बोलता है कल से मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, तुम्हें फ़र्क पड़ता है? तुम बोलोगे मत कर, मेरे बाप का क्या ले रहा है। लेकिन एक ऐसा इंसान जिससे जिससे आपको अटेंशन मिल रही है, कुछ बेनिफिट्स मिल रहे हैं, फिजिकल, मेंटल, सोशल, जैसे भी इमोशनल बेनिफिट ही सही, और वो इंसान आपसे कहे कि कल मैं तुझसे बात नहीं करूंगा या अब हमारी बात नहीं हो पाएगी, तो तुम्हारी फटती है या नहीं फटती? फटती है ना। क्यों? क्योंकि आपकी इनसिक्योरिटीज़ हैं, आपका एक बेनिफिट है, आपका एक अहम, आपका अहंकार को तृप्ति मिल रही है। समझ रहे हो, भारी वर्ड्स का यूज कर रहा हूं, बट then समझो मैं क्या कह रहा हूं। तो जब हम कहते हैं कि उसके मन में भी हमें खोने का डर पैदा हो, तो कहीं ना कहीं ये साफ दर्शा रहा है ये चीज कि आप कमजोर हो। क्योंकि अगर आप में ताकत होती, अगर आप में इतना ही दम होता, तो आपके मन में क्वेश्चन कभी आता ही नहीं। आपको बेशक बुरा लगे लेकिन आप कमजोर हो। और एक बात याद रख लो मेरी हमेशा जिंदगी भर के लिए, कि प्यार तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक आपके पास ताकत नहीं है। प्यार बिना ताकत के एक है ही नहीं। प्यार बिना ताकत के एक ऐसी गाड़ी है जिसमें फ्यूल है ही नहीं। उसका इंजन कितना अच्छा हो, एमआरएफ का टायर हो, बीकेटी का, किसका भी टायर हो, कुछ भी हो भाई, एकदम चमका के रखो गाड़ी, फ्यूल नहीं हो चलेगी ही नहीं। तो तुम्हारे अंदर कितनी ही मोहब्बत क्यों ना हो जाए, तुम किसी से कितना ही प्यार क्यों ना कर लो, अगर तुम्हारे अंदर वो फ्यूल, तुम्हारे अंदर ताकत नहीं है, तो तुम्हारी गाड़ी यानी कि तुम्हारा प्यार नहीं चल सकता, नहीं चल सकता, नहीं चल सकता। तो अब समझ लो मूल कारण क्या है, मूलभूत कारण क्या है, रूट लेवल पे कॉज क्या है, कंसर्न क्या है, समझ पा रहे हो? ये कंसर्न है कि तुम कमजोर हो। एक एग्जाम्पल से समझो कि आपकी एक दुकान है, राइट? कोई इंसान आता है, ठीक है, वो आपसे रोज पाँच रुपए का सामान लेके जाता है और बोलता है भाई मैं कल से नहीं आऊँगा, मैं कल से नहीं ले पाऊँगा, मेरे को तेरा सामान पसंद नहीं आया। तुम्हें ज़्यादा फर्क पड़ेगा? इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपकी रोज़ की बिक्री ही चार सौ पाँच सौ की हो जाती है, तो पाँच रुपये इतना महत्व रखता नहीं है। लेकिन एक ऐसा ग्राहक है जो कि आता है और आपसे सौ दो सौ का सामान लेके जाता है और वो बोले कि यार तेरे ना दुकान का सामान पसंद नहीं आ रहा, तो तुम्हें प्रॉब्लम होगी? बिल्कुल प्रॉब्लम होगी, क्योंकि तुम्हारा उससे फ़ायदा निकल रहा है। तो जिस इंसान से हमारा फ़ायदा निकलता है, हमारे मन में khone ka dar भी उसी के लिए पैदा होता है। सिंपल सा कंसर्न, सिंपल सा सॉल्यूशन, समझ में आ गया क्या है? ऑब्वियसली यही है कि अगर आप चाहते हो कि उस इंसान के मन में खुद को khone ka dar पैदा करें, तो आपको उसके लिए इंपॉर्टेंट बनना पड़ेगा। आपको कुछ ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी जिससे कि वो आपकी इज्जत करे। अब मुझे एक बात बताओ, हम किसकी इज्जत करते हैं? आप किसकी इज्जत करते हो? हम इज्जत करते हैं या तो लुक्स की, या तो पैसे की, या तो अपने भी किसी भी तरीके के बेनिफिट की। तो अगर आपके पास लुक्स हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट लोग आपको khone ka dar रखेंगे, क्योंकि जिस जिस समाज में हम रह रहे हैं, जो हमारी जनरेशन है, वो लुक्स को लेके बहुत ज़्यादा दीवानी है। जब हम किसी इंसान को देखते हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ उसके पहले लुक्स ही देखते हैं। हमें घंटा मतलब नहीं होता कि अंदर क्या है क्या नहीं है, वो कैसा इंसान है, उससे कुछ खास मतलब नहीं होता। हमें मतलब होता है कि वो दिखने में कितना अच्छा है। दिखने में अच्छा होगा तो हम ये भी देखेंगे कि अंदर से वो इंसान कैसा, और फिर हम ये भी कह देंगे झूठा ही सही हमें प्यार हो गया, क्योंकि हम कहीं ना कहीं उसके किस चीज़ से प्रभावित हुए, लुक्स से प्रभावित हुए। तो अगर आपके पास लुक्स है तो ऑब्वियसली कोई भी आपको khone ka dar पैदा रखेगा। क्यों रखेगा? क्योंकि उसको लगता है कि उसको जो इंसान मिला है वो अच्छे लुक्स का है, वो अगर छोड़ के चला जाएगा तो उसको इंसान कभी दोबारा मिलेगा नहीं, जो कि हमारे अंदर होता है, है ना। जो इंसान जितना ज़्यादा ब्यूटीफुल, जितना ज़्यादा दिखने में अच्छा तुम्हें मिलेगा, तुम उसको khone ka dar ना सिर्फ उतना ज़्यादा रखोगे, बल्कि अगर वो खो दिया तुमने तो तुम पागल हो जाओगे इस चीज़ को लेके कि तुम्हें लगता है कि यार ये इंसान इतना ज़्यादा मतलब खूबसूरत मेरे को मिला है, साला ये छोड़ के चला गया तो वो दोबारा मेरे को मिलना है नहीं, क्योंकि मेरी औकात इतनी है ही नहीं। जब आपकी औकात उतनी होगी ना कि आप ऐसी दूसरी बंदी तुरंत पटा लो। या अगर तुम्हारे अंदर ऐसी औकात होगी कि ऐसा बंदा तुम्हें यूँ मिल जाए तो तुम कभी khone ka dar रखोगे ही नहीं। सिंपल सा इकोनॉमिक्स अब डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट है। यही रीज़न है कि लड़कियों को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। देखो, सब लड़कियाँ एक जैसी नहीं होती, बट अगर मेजर तौर पे अगर देखोगे तो लड़कियों को इतना ज़्यादा कोई प्रॉब्लम होती नहीं है जब कोई लड़का आके उनको अटेंशन नहीं देता है तो, क्योंकि उनको पता है कि उनको बाकी लोगों से अटेंशन मिल रही है, इसलिए लड़कों को प्रॉब्लम होती है। कोई लड़की चार दिन देख ले, पाँचवें दिन ना देखे, उनकी फट जाती है कि वो लड़की अटेंशन क्यों नहीं दे रही, क्योंकि वही तो लड़की थी जो अटेंशन दे रही थी यार, इस गरीब की वही तो तृप्ति कर रही थी, अब वो भी नहीं देख रही तो हमें प्रॉब्लम होगी ही होगी। अगर वैसी चार लड़कियां आपको रोज़ देखे, आपको घंटा फर्क नहीं पड़ेगा कि उसने देखा नहीं देखा, क्योंकि बाकी की तो तीन चार लड़कियां हैं ना जो दे रही हैं आपको अटेंशन, तो उसको आप क्यों याद करोगे? समझ रहे हो, हम मिस उस चीज़ को करते हैं जो चीज़ हमें मिल नहीं रही होती। अगर वही चीज़ किसी और इंसान से मिलेगी तो हम उस इंसान से ले लेंगे। अब ये यहाँ पर फालतू चीज़ें मत लेकर आना। प्यार है, जिससे प्यार होता है उसी से चीज़ें अच्छी लगती है। प्यार मोहब्बत का कॉन्सेप्ट तुम्हें पता है कि मैं कितना ज़्यादा बिलीव करता हूँ प्यार पे। जो रीज़न है वो यही है, समझ गए मेरे भाई? तो रीज़न क्या है कि हम उस इंसान के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हम कमज़ोर हैं। इसका सॉल्यूशन क्या है, दूसरे पॉइंट पे आते हैं। सॉल्यूशन सिंपल सी चीज़ यह है कि जो ये रीजंस हैं इनको दूर करो। पैसे इतने कमाओ कि तुम अपने आप को इंपॉर्टेंट बना सको। पैसे कमाओ, सारे चीज़ का सॉल्यूशन तुम्हें यूं मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा? जब आप पैसे कमाते हो ना तो आप अपने आप के अंदर का कॉन्फिडेंस बिल्ड करते हो। तमाम आपको वीडियोस मिल जाएंगी कॉन्फिडेंस कैसे लेकर आए। उसका सबसे अच्छा सॉल्यूशन पता है क्या है? पैसे कमाओ। जब आप पैसे कमाते हो तो आपको पता होता है कि मेरी वैल्यू क्या है। जब आपको अपनी वैल्यू ही समझ आ जाएगी तो आपको लोगों से फ़र्क नहीं पड़ेगा, और जब लोगों से फ़र्क नहीं पड़ेगा तो उन लोगों को आपसे बहुत फ़र्क पड़ेगा। इतनी सी बात है। किसी भी इंसान को देख लेना, जब वो अमीर बन जाता है, जब उसके पास पैसा आ जाता है, तो उसके बोलने का तरीका, चलने का तरीका, दिखने का तरीका सब चेंज हो जाता है। इंसान वो वही है जो पहले था, उसको कोई ऐसा मोटिवेशनल गुरु और मोटिवेशनल इंसान नहीं मिल गया जिसने उसकी ज़िंदगी बदल दी। वो कोई, वो कोई काउंसलिंग नहीं ले रहा है, लेकिन क्योंकि पैसा आ गया है तो उसका भाई पूरा सिस्टम ही चेंज हो गया है। क्योंकि जब पैसा आता है ना तो हम अपने आप को वो मानने लगते हैं जो कि हम पहले अपने आप को नहीं मानते थे। बस इतनी सी बात है, समझ रहे हो मेरे भाई? और एक और चीज़ होती है कि हम लोगों के पास काम धंधा कुछ करने वरने को होता है नहीं, हम कुछ करते धरते हैं नहीं। मैंने बहुत सारे रिलेशनशिप्स में देखा है, लोगों का ये कंसर्न आता है कि यार वो ना मेरा जो पार्टनर है ना, वो मुझे भाव नहीं देता, मुझे इज्जत नहीं देता, मुझे टाइम नहीं देता। मैं बोलता हूँ तुम्हें इतना फ़र्क पड़ क्यों रहा है कि वो तुम्हें टाइम नहीं देता, इज्जत नहीं देता, काम नहीं देता? बोलते हैं वो पहले जैसा नहीं रहा। अरे एक बात बताओ, तुम्हारे घर में कोई मेहमान दो दिन के लिए रुकने आएगा तो तुम उस-, उसको अच्छे से ट्रीट करोगे कि नहीं करोगे? भाई हमारे घर आता है तो हम उसके लिए मस्त पनीर वनीर बना के देते हैं। हमारे घर में रेगुलर नहीं बनता भाई पनीर, हम उसको स्पेशल बना के देते हैं। हाँ भाई समझेगा कि भाई हम लोग देखो कितनी खातिरदारी कर रहे हैं। और वही मेहमान हमारे घर में अगर दस दिन, बीस दिन, एक महीने, दो महीने रुक जाए तो साला तुम उसको रोज पनीर ही खिलाते रहोगे क्या? कोल्ड ड्रिंक खिला के देते रहोगे क्या? नहीं दोगे ना। तो वही खिलाओगे ना जो आपके पास है, जो आप आप भी खाते हो वही खिलाओगे ना। तो इतनी सी बात है, सिंपल सा यार, थोड़ा थोड़ा लगाया करो लॉजिक कि किसी भी इंसान से जब तुम मिलते हो तो तुम भी तो अपने आप का वो वर्जन दिखा रहे होते हो जो कि तुम हो नहीं, है ना। उससे अच्छे से बात करते हो प्यार से, है ना। और वो कुछ गलत चीज़ कह भी देते थे तुम इग्नोर करते हो, अरे कोई बात नहीं यार, चलता रहता है, क्या हुआ, कोई बात नहीं, है ना, ऐसा होता है ना। लेकिन वही इंसान दो महीने बाद रिलेशनशिप में आने के बाद वो चीज़ करेगा, तुम उसको डांट दोगे, ये क्यों किया? तब तुम ये नहीं बोलोगे कोई बात नहीं होता है, क्योंकि तुम्हें पता है उस पर तुम्हारा हक है। वहाँ पर चीज़ें नॉर्मेलसी की तरफ आ जाती हैं, बिल्कुल साधारण रूप में आ जाती हैं, तौर पे आ जाती हैं। तो ये चीज़ मत कंपेयर किया करो कि वो पहले जैसा था अब वो वैसा नहीं है, अब वो जैसा है वो वैसा ही है, वो था ही ऐसा जैसा वो अब है, वो तो बस बन रहा था जो बन रहा था, समझ रहे हो? तो इतना ज़्यादा ये चीज़ हटा दो। और दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर आपको फ़र्क पड़ रहा है ना कि वो इंसान कॉल क्यों नहीं कर रहा, मैसेज क्यों नहीं कर रहा, ये क्यों नहीं कर रहा, वो क्यों नहीं कर रहा, वो मुझे याद कर रहा होगा कि नहीं कर रहा होगा, तो मेरे भाई काम धंधे पे ध्यान दो। आपके पास कुछ काम धंधा करने को नहीं है, इसलिए आपको ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है कि वो ऐसा कर रहा है कि नहीं कर रहा, वो ऐसा कर रहा है कि नहीं कर रहा। खुद की ज़िंदगी में कोई एक कारण लाओ जिस पर आप काम कर सको, आगे बढ़ सको। काम धंधे पे ध्यान दो, पैसे कमाओ, इज्जत कमाओ, आगे बढ़ो। वो कर रहा है नहीं कर रहा, ये कर रहा है कि नहीं कर रहा, लास्ट में पता है क्या होगा, वो इंसान भी आपको छोड़ के चला जाएगा और आप अपनी ज़िंदगी की ऐसी की तैसी मार लोगे। वो इंसान आपको छोड़ के जाएगा ही जाएगा। लेट्स बी ऑनेस्ट, वो इंसान आपको छोड़ के जाएगा ही जाएगा। नहीं यकीन आता, जब छोड़ के जाए वीडियो देख लेना, कभी रिकमेंड हो जाए तो समझ जाओगे कि इस इंसान ने एक बात कही थी और देखो वो हो गया। अच्छे अच्छे को प्यार मैंने देखा है, जो सो कॉल्ड वो प्यार करते हैं, अच्छों अच्छों का मैंने प्यार देखा है। मेरा काम ही है ये लोगों का प्यार देखना, उनको समझना, उनको समझाना, ठीक है मेरे भाई। तो बहुतों का प्यार देख रहा हूँ, बहुतों का प्यार मैंने कर लिया है, सब समझ आ गया है ज़िंदगी का क्या है, यही सब है। प्यार में नहीं पड़ना है, रीज़न देखो, अपनी ज़िंदगी पे फोकस करो, काम धंधा करो, पैसे कमाओ, ज़िंदगी में आगे बढ़ो। फिर तुम्हें इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ेगा कि वो अटेंशन क्यों नहीं दे रहा, वो बात क्यों नहीं कर रही, वो ये क्यों नहीं। अरे ना करे भाई, तुम्हारे पास ऐसा डर है क्यों कि वो बात नहीं कर रही? तुम्हारे पास ऐसा क्यों नहीं है कि अगर वो बात नहीं भी कर रही है तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बात ही करनी है ना, तो और, और किसी से बात कर लूँगा। अटेंशन ही चाहिए ना, डेट पे ही जाना है ना, ये जो आपका रीज़न है वही करना है ना। समझ रहे हो कहाँ पहुँच रहा हूँ? वहीं पहुँच रहा हूँ, वहीं पहुँच रहा हूँ जहाँ जिस जो रीज़न है जिसकी वजह से हम रिलेशनशिप में आते हैं, वही चीज़ चाहिए ना, बाकियों से मिल जाएगी। समझ रहे हो? तो आपको उस इंसान से ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं। काम धंधा करो, पैसे कमाओ, ज़िंदगी में आगे बढ़ो, ज़्यादा भाव नहीं दो। ज़्यादा भाव दोगे और औकात से बाहर वो चीज़ है, इसलिए हम उसको ज़्यादा भाव दे रहे हैं। और दूसरा रीज़न ये है कि हम खुद की औकात नहीं बना पा रहे हैं। तो या तो आप सामने वाले की औकात गिरा दो या तो खुद की औकात बढ़ा लो। सामने वाले की औकात हम गिरा पाएंगे नहीं, क्योंकि उसके लिए हमारे पास इतना टाइम है नहीं, तो हम क्यों ना खुद की औकात इतनी बढ़ा लें कि अब उसके अंदर ये डर पैदा हो कि कहीं हम छूट के ना चला जाएं। जब आप अपने आप को वो ग्राहक बनाओगे जो उसकी दुकान से दो सौ रुपये का सामान लेगा, तो उसको बहुत फ़र्क पड़ेगा और वो आपको खोना नहीं चाहेगा। अभी तुम्हारी औकात ही पाँच रुपये वाली है, तुम जाकर उसके घर से सामान ही उसके दुकान से सामान ही पाँच रुपये वाला लेते हो, तुम बोल रहे हो मैं छोड़ के चला जाऊँगा, कल से नहीं आऊँगा सामान लेने, वो बोलेगी मत ले, निकल यहाँ से, फुट ले। फिर तुम बोलते हो भाई वो अटेंशन नहीं दे रही है। कहाँ से अटेंशन देगी यार, तुम, तुम्हारी औकात है अटेंशन लेने वाली। बुरा मत मानना, बुरा मत मानना, औकात है अटेंशन लेने वाली, नहीं है ना। औकात बनाओ, बनाओ अपने आप को ऐसा। लड़कियों को पैसा चाहिए तो पैसा कमाओ, एक बहुत अच्छा है ना मीम वगैरह चल रहा है, तो कमाओ भोसड़ी के, तो तुम कमाओ पैसा भाई। लड़की को चाहिए पैसा तो तुम कमाओ ना। हमें क्या चाहिए, लड़कियों से क्या चाहिए बताओ? वो तो चाहिए, लेकिन उससे पहले क्या चाहिए? लुक्स चाहिए ना। लड़कियां मेकअप थोप रही हैं, एक से एक ब्रांडेड मेकअप थोप रही हैं, तो जब तुम्हें चाहिए वो वो चीज़ कर रही हैं, तो जो उनको चाहिए वो तुम कर लो, तुम पैसे कमा लो। नहीं, मेहनत लगती है पैसे कमाने, मेकअप लगाने में इतनी मेहनत नहीं लगती। वही बात कर रहे हो यार, फालतू की बातें मत करो। ये रीज़न है, इस सीज़न पे काम करोगे तो बहुत इज्जत मिलेगी, बहुत अटेंशन मिलेगा, वो भी मिलेगा जो तुम्हें चाहिए और तुम्हें वही चाहिए। फालतू का ढकोसला होता है प्यार मोहब्बत का। तो कमेंट करके बताना, और उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया ना, लाइक करके जाना मेरे भाई। पागल बना दो तो फुद्दू बना दो, लाइक नहीं करते वीडियो को। वीडियो को लाइक करना और कमेंट सेक्शन में बताना कि ये सच्चाई की वीडियो आपको कैसी लग रही है, अच्छी लगी है तो शेयर भी कर देना, मजा आ जाएगा भाई। धन्यवाद।